प्रभातखामर.com विश्वास्वही रवतार नहीं नौबतपूर के कर्णपुरा गाउं में एक गिल दहला देने वाली घटना घटी है यहां एक महिला और बच्चे को बंद कमरे में जिन्दा जला दिया गया बताया जाता है कि एक यूपती ने अपनी चाची को कुछ पैसे उधार दिये थे उधार के पैसे मांगने के दोरान ही कुछ विवाद हुआ और युपती ने अपनी चाची और उटके बेटे को कमरे में बंद कर दिया बताया जाता है कि दोनों को कमरे में बंद कर मिट्टी का तेल छिड़क दिया गया और आग लगा दी गई इस घटना में दोनों की मौत हो गई वहीं थोड़ी देर बाद ही ये खबर जब आग की तरह काउं में फैली तो लोग आग क्रोसित हो गए ग्रामीन मौके पर जुटे और उन्होंने जब कमरा खोला तो देखा कि रूम के अंदर से बदबू आ रही थी कमरे में राख विखरा पड़ा था जिसके बाद आख्रोसित लोगों ने आरोपित महला की पिटाई कर दी ना कि जानकारी मिलते ही नौबदपूर थाने की पुलिस मौके पर पहुंची और किसी तरह आरोपित महला को छुड़ाया आमीनों के गुसे का सिकार बनी आरोपित में एक अवरत एक बच्चा को जला दिया वहां अभी जान पतल चल रहा है कि अनलोग पहुंचे हुए ठीक सब्सक्राइब दुम्हों के जरा दिया यहां का जराद के मारा का रहा है उसको फकी दिया ले तब गहारी के उंकरे बाहर के अजमीन बारे के हले यहां का जमीन ब प्रभातगामर टॉट कॉम विश्वास्वही रवतार नई